नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है the Education में। तो दोस्तों CSBC के ऑफिशियल साइट के माध्यम से दो से तीन वैकेंसी का फिजिकल एग्जाम डेट की जानकारी निकल के आ गई है, लेकिन अभी तक बिहार पुलिस कांस्टेबल का फिजिकल एग्जाम डेट की जानकारी official notification के माध्यम से जारी नहीं किया गया है। लेकिन आप सभी को बता दें कि फिजिकल एग्जाम दिसंबर में ही लिया जाएगा। तो दोस्तों, इस वीडियो के माध्यम से आप सभी को बताएंगे कि बिहार पुलिस कांस्टेबल का फिजिकल एग्जाम कब होगा और यह एग्जाम कब से कब तक चलेगा, इसकी पूरी जानकारी आप लोगों को देंगे। और CSBC के ऑफिशियल साइट के माध्यम से बिहार पुलिस कांस्टेबल का फिजिकल एग्जाम का नोटिफिकेशन कब तक जारी किया जाएगा, इसकी पूरी जानकारी आप लोग को देंगे। तो दोस्तों, आप लोग वीडियो को अंत तक जरूर देखें, वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर करें। और अभी तक अगर आप लोगों ने the Education channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप लोग the Education को सब्सक्राइब जरूर कर ले। तो दोस्तों, आप सभी को बता दें कि आपका फिजिकल एग्जाम डेट की जानकारी कुछ वैकेंसी की आ गई है और अभी फ़िलहाल बिहार पुलिस कांस्टेबल का फिजिकल एग्जाम डेट की जानकारी ऑफिशियल साइट के माध्यम से नहीं आई है, लेकिन जानकारी के अनुसार फिजिकल एग्जाम आपका दिसंबर में ही होगा और यह एग्जाम जनवरी 2021 तक चलेगा। और CSBC के ऑफिशियल साइट के माध्यम से नोटिफिकेशन इस माह के अंत तक जारी कर दिया जाएगा। और आप सभी को बता दें कि फिजिकल एग्जाम इस बार काफ़ी हार्ड होने वाली है, क्योंकि फिजिकल की तैयारी काफ़ी बच्चे अच्छी तरह से कर लिए हैं, इसलिए आपको फिजिकल में मेरिट बनाने के लिए अच्छी रन करनी होगी, हाई जंप अच्छी करनी होगी और गोला भी अच्छी फेंकनी होगी, तभी आप लोगों का मेरिट बन सकता है। तो दोस्तों, आप लोग देख सकते हैं यह Gardanibagh का वीडियो है, जो बच्चे फिजिकल दे रहे हैं इसी प्रकार से आपको फिजिकल लिया जाएगा। तो दोस्तों, CSBC के ऑफिशियल साइट के माध्यम से बिहार पुलिस कांस्टेबल का फिजिकल एग्जाम डेट की जानकारी अभी फिलहाल नहीं आई है, लेकिन इस माह के अंत तक फिजिकल एग्जाम डेट की जानकारी आपको CSBC के ऑफिशियल साइट के माध्यम से देखने को मिल जाएगी। अभी फ़िलहाल दो वैकेंसी का फिजिकल एग्जाम डेट निकल के आ गई है, जिसमें से फर्स्ट वैकेंसी का फिजिकल एग्जाम सत्ताईस ग्यारह दो हज़ार बीस और अट्ठाईस ग्यारह दो हज़ार बीस को लिया जाएगा। उसके बाद दूसरी वैकेंसी का फिजिकल एग्जाम एक दिसंबर से लेकर पाँच दिसंबर तक चलेगा। वहीं बात करें तो एक और नई वैकेंसी का फिजिकल एग्जाम डेट की जानकारी जो रिजल्ट के साथ प्रकाशित की गई है, जिसमें बताया जा रहा है कि इस वैकेंसी का फिजिकल एग्जाम फरवरी 2021 के प्रथम सप्ताह में लिया जाएगा। तो दोस्तों, आप सभी को बता दें कि बिहार पुलिस कांस्टेबल में ग्यारह हज़ार आठ सौ अस्सी वैकेंसी दी गई है और इसमें पाँच गुना बच्चे का सिलेक्शन फिजिकल एग्जाम के लिए हुआ है। तो ऐसे में फिजिकल एग्जाम जनवरी 2021 तक चलेगी और यह एग्ज़ाम लगभग दो मंथ तक चलने वाली है, इसीलिए यह फिजिकल एग्ज़ाम की पूरी तैयारी हो गई है। बस CSBC के ऑफिशियल साइट के माध्यम से नोटिफिकेशन आनी बाकी है। और आप सभी को फिर से बता दें कि बिहार पुलिस कांस्टेबल का फिजिकल एग्जाम 10 दिसंबर 2020 से शुरू किया जाएगा और यह एग्ज़ाम जनवरी इकतीस जनवरी से आगे एक दो दिन आगे भी चल सकती है, यानी इकतीस दिसंबर तक बिहार पुलिस कांस्टेबल का फिजिकल एग्जाम होगा। और इस एग्जाम में सबसे पहले होमगार्ड से जो स्टूडेंट फॉर्म फिलअप किए हैं, जिनका सिलेक्शन हुआ है पीटी एग्जाम के लिए, उनका फिजिकल एग्जाम होगा। उसके बाद उम्र के हिसाब से जिनका उम्र अधिक है उन्हें फिजिकल एग्जाम के लिए बुलाया जाएगा और अंत में महिलाओं का फिजिकल एग्जाम होगा। तो दोस्तों, बाकी आगे की जानकारी के लिए आप लोग हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और आप लोग कन्फर्म हो जाए कि बिहार पुलिस कांस्टेबल का फिजिकल एग्जाम दिसंबर में ही होगा, यानी फर्स्ट एग्जाम का फर्स्ट वैकेंसी का फिजिकल एग्जाम समाप्त होने के बाद फिर सेकंड वैकेंसी का फिजिकल एग्जाम होगा, फिर थर्ड वैकेंसी आपका बिहार पुलिस कांस्टेबल का आता है, तो इसका फिजिकल एग्जाम लगभग 10 दिसंबर से शुरू कर दिया जाएगा। और अंत में जो वैकेंसी का फिलहाल CSBC के द्वारा रिजल्ट प्रकाशित किया गया है महिला पुलिस बटालियन का, तो इसका फिजिकल एग्जाम फरवरी 2021 के प्रथम सप्ताह में लिया जाएगा।